आज हम बनाएंगे कुनाफे जो एक अर्वी मीठा है जिसके लिए सेवियों लगते हैं यह हमने ओरेंज कलर के सेविया लिया है आप चाहे तो यह जादा तर वाइट सेवियों से भी बनता है तो हमारे पास इस तरह के औरेंज सेविया है तो हम इस तरह के यह औरेंज सेवियों से बना रहे हैं हम आप चाहे तो वाइट सेवियों से भी बना सकते हैं हम आपको बताएंगे वाइट सेविया किस तरह के होते यह white savia इस तरह के market में मिल जाते हैं तो यह इस तरह के saiviyon से बनता है हमारे पास orange savia थे तो हम इस से बना रहे हैं तो इस तरह के हमने size के 4 लिये हमने total हमने 130 gram saiviya लिया है आप आपके baking tray के साथ से जितने भी लगे आपको कम जादा ले सकते हैं तो अभी हमने देड़ सो गिराम लिया है, हमें जितने लगेंगे हम उतने ही लेंगे, अगर हमें लगेगा और लगेंगे तो हम और लेंगे, लेकिन अभी हमने देड़ सो गिराम लिया है, तो देखिए वहनों अगर आपके पास अगर इस टाइप के सेविया मार्किट में है आप इस तरह के भी मंगा सकते हैं और अगर औरेंज मिलते हैं तो औरेंज भी मंगा सकते हैं लेकिन जादा तर इस टाइप के ही मिलते हैं वाइट वाले यह बारिक होती हैं सेवी तो आप यह मार्केट में आसानी से मिल जाएंगे आपको तो चलिए अब हम सबसे पहले हम शक बनाए बाद चाशनी बनाए बाद रोज वाटर लगेगा और हम एक स्लाइस लीम्गू की डाल रहे हैं पानी में चाशनी में शक्कर के और फिर रबडी के लिए हमें उसके अंदर जो हम डालने वाले हैं तो उसमें हम दो टेबल स्पून खववा डाल रहे हैं और दो टेबल स्पून शक्कर लेगी शक्कर हम कम इसलिए ले रहे हैं कि कि बाद में बेग हुए बाद में नहीं पर चाशनी डालने वाए और धैबलसपून हमने ऐड़ए कॉन 들어 लिया है तो बहरं लोड़ँ याद्गि हम अभी जादा धैबलसपून लिया हम वम इसमें जि अगर आपके पास यह नाप भी हो ता आप mozarela चीज भी ले सकते हैं या कोई भी चीज ले सकते हैं यह इस तरह का हमने liquid वाला चीज लिया है चीज क्रीम लिया हैं तो यह हम 1.5 टेबल स्पून डालेंगे और दूद हमने 1 कप लिया है एक से और आदा कप टोटल हमने 300 ग्राम दूद लिया है तो हमें अगर लगा जादा लगी है तो हम और लेंगे तब यह हमने 1.5 कप लिया है दूद तो इसके हिसाफ से हम रबड के हिसाफ से इसमें कम जादा दानी और घी हमने दो टेबल स्पून लिया है तो वो घी भी हम बैकिंग ट्रेम को लगाने के लिए रखें इसमें से थोड़ा और बाखी का हम यह सेविया में मिला लिए तो चलिए सबसे पहले हम चक्कर की चाशनी डालेंगे यह दो कप हमने पानी लिया है उस तरह से इससे हम ओटा के देड़ कपना मुने तक ओटाएंगे इससे हम 20 से 25 मिनिट टक बॉइल होने देंगे और जो यह हमने शक्कर रखी थी यह भी इसमें हम डाल देंगे और यह जो लिंगू रखाता वो पिसमें डाल देंगे तोसे हम 20-30 से 25 मिनिट तक बॉइल होने देंगे चाश्नchod बने तक इससे बॉइल होने देंगे चलिए अब हम इसका किरीम बनेंगे इसमें डालने के लिए खनाफे के लिए किरीम बनेंगे तो यह जो हमन हमने दूद रखा था वो सबसे पहले डाल देंगे ये एक पैनिंग में हमने रबडी के लिए दूद रखा है क्रीम के लिए जो हम सबसे पहले हम ये मिल्क पॉडर डालेंगे हमने थोड़ा सा दूद डालके इससे मिक्स किया है सबसे पहले ये डालेंगे हम असे अच्छे से मिक्स करेंगे फिर जो ये शक्कर रखी थे ने ये बिडाल देंगे इसमें फिर ये जो खववा रखाता वह बिडाल देंगे फिर अच्छे से मिलाइगे इससे मिक्स करेंगे ये हमारी रबडि ये हमारा जो किरिम के लिए जो हमने ये दूद लिया था इसमें हमने खववा और मिल्क पॉडर और शक्कर डाल दिया है अब इसमें हम ये कॉन फ्लावर डालेंगे जो अब हमने दो टेबल स्पून लिया है अगर हमें लगेगा तो हम और डालेंगे इसे हम जल्दी जल्दी चमचा चलेंगे इस तरह से अच्छे से मिक्स करेंगे आज को हम थोरी स्लो कर देंगे फिर बाद में हम ये जो ने चीज क्यूफ रखा था ये खोल खोल के इसमें डाल देंगे बाद में हम इसे मिक्सर के जार में डाल के थोड़ा एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्रीम चीज डाल के मिक्सर के जार में इच्छे से पिस लेंगे इस तरह से हम एक एक करके ये दोलों क्यूस में डाल देंगे याद रखें आप जब भी पुनाफिय के क्रीम बना रहे हों तो उसे नॉन मिस्टिक पैन में ही बना वरना ये साधे वर्तन में स्टिल में या जर्मन में बनाएंगे आप तो ये चिपक जाएगा अच्छे से हो गया है पाखी के हम इसे मिक्सर में पिसके तो टोटल हमने इसमें क्रीम डाल दिया है कि चीज डाल दिया है इसमें अभी हम क्रीम चीज डालना है अभी हमें जो हम मिक्सर के जार में पिस्ते उखर डाल दिया ये एक और के क्यूस रहेगा था हमारा टोटल हमने तीन चीज क्यूस डाले है इसमें कि अभी हमें दो टेबल स्पून ही काफी लगा लग रहा है कॉन फ्लावर तो बस हम दो टेबल स्पून ही रहने देंगे और नहीं डालेंगे इसमें कॉन फ्लावर तो चलिए बहनों ये हमारा क्रीम तयार हुगया है तो थोड़ा ठंदा होए बाद हम क्रीम चीज डाल के मिक्सर के जार में पिस लेगे तो चलिए अब हम एक पैकिन ट्रे में फुनावर के सेविया को सेट करेंगे हमें एक चमचा एक टेबल स्पून क्रीम चीज डाल रहें इसमें पिर उसके बाद हम ये जो हमने क्रीम बना के रखा है कॉन्सलार और चीज वाला ये भी इसमें जार में डालें इस तरह से पूरा डाल देंगे इसमें हम करेंगे पीज स्वाथ टार ये इसमें जाए टार रहरें जादो है जाए में जाएम क्रीम खूरा ये ओ ँो और ये जाए इसके बाद हम ये जैफल बिल्कुल पाउटी स्पुन जैफल डाल रहे हैं इसमें टेस्ट के लिए डाल रहे हैं हम आप चाहे तो नहीं भी डाल सकते अब इसे हम मिक्सर में चला लोगे और थोड़ा सा हम चुटकी भर ये नम्मक डाल रहे हैं तो चलिए इसे अब हम पिस लेंगे सब चलिए सबसे पहले हम ये सेवियों में जो हमने ये असली घी रखा था आप चाहे तो इसमें पटर भी मिला सकते हैं ये हम इसमें मिला लेंगे हमें लगेगा कि और चाहिए था हम इसमें और डालेंगे अभी हमने इसमें एक टेबल इस्पून ही डाला हैं इस तरह से इसमें मिक्स कर देंगे हुद्ब से पहले हुद्ब बैकिंग ट्रेल ये हमने इस तरह किलिया है हमने आपके पास जो भी हो नॉनिस्टिक की भी रही तो चलेगा तो हमने एक आच की गोल वाली लिया है इसको सबसे पहले हैं इसको बहनो बटर लगेंगे पुछे लिए सबसे पहले से हम जो हमने यह रखा था यह लगा दिंगे से चारो तरफ से अच्छे से लगा दिंगे ताक कि हमारे यह जो सेविया है मों चिपके नहीं है हमने ओवन को 200 डिग्री पे उसे गरम करके रखा है और उसमें हम यह कभी भी याद रखें आप कोई भी चीज़ बेक कर रहे हों तो ओवन को पहले गरम कर ले 200 डिग्री पे या 180 डिग्री पे दस निट प्रिएट करम करके रखें चलिए अब इसमें हम यह सेविया इस तरह से इसे एक कप के मदब से थोड़ा से दबा देंगे हमें लग रहा थोड़ा सा और खी डालने थोड़ा सा मिसे अच्छे से और डाल देंगे एक कप के मदब से से मच्छे से दबाईए और यह एक कप के मदब से से अच्छे से प्रेस कर लिए इस तरह से सब तरफ से बराबर प्रेस करेंगे हम चार तरफ से अच्छे से इसके बार हमने इस तरह से क्रीम चीज और क्रीम यह जो हमने बनाए थे यह सब इस तरह से सिजार में पिस लिया है हमने तो यह तरह से सिरा दी तरह से च्छे से यह अच्छे से डालेंगे आप चाहे तो इसमें क्रीम भी डाल सकते हैं चाहे तो आप थोड़ी सी फ्रेश मलाई भी डाल सकते हैं क्रीमी टेक्स्टर डाइने के लिए अब इस पे हम एक और लेयर सेवियों के डालेंगे अब इस पे हम यह जो सेवियां रखे थे जो डाल दिंगे थोड़े से हमें लग रहा है थोड़े से हम और सेवियां डाल देंगे इसमें हमने थोड़े से और 10 गिराम लिया है टोटल हमें 160 गिराम सेवि ली थी हमने इसे फिरनी भी कहते हैं मार्किट में अगर आप लेने जा रहे हैं जोसे फिरनी कहके भी ले सकते हैं बारिक सेविया फिरनी भी कह सकते हैं तो इस तरह से से हमने यह टोटल हमने एक एक सुसाट गिराम लिया था सी पहले देड़ सु लिया था फिर बाद ने हमने थोड़ा से और दस गिराम नहीं लिया तो टोटल हमारे एक सुसाट गिराम हो गए तो चलिए अब इससे अच्छे से कट कर लिया है हमने इसमें थोड़ा साथ यह जो गही रखाते होड़ा दिने इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया हमने यह उपर की सेविय में हमने जो बाद में डाले हैं इसमें हम घी मिला रहे हैं अच्छे से सठ हो गया है इसे हम मैकर ओवन में रखते हैं तो चलिए अब हम इसे ओवन में रख देंगे सोरी हम इसे ओवन में रख रहे हैं तो चलिए अब इसे हम ओवन में रखेंगे हमने ओवन को पहले से करम करके रखा था तो इससे हम तीस से पच्छीस मिनिट टक बेख करेंगे अब हमने दोनों कोईल इसके चालू रखके से तो ट्रे नीचे रख कर रखा हैं तो चलिए से हम तीस से पच्छीस मिनिट टक बेख हुने लेंगे गार हमें लगेगा जल्दी होगा तो हम तिर इससे कम करदेंगे तो चलिए अभी इससे हम बेख हुने देते हैं 30-25 मिनिट टक दोनों कोईल चालू रखके इसे हमने 25 मिनिट पेक किया है और इसे हमने पल्टा दिया है ते ठंडा होने के बाद इसे हमने एक ट्रेक की मदद से पल्टा दिया है अब इसको हम और 5 मिनिट सिर्फ उपर से होने देंगे फिर इसके बाद इस पर शक्कर की चाशनी डालीए फिर पिस्ते से गानिशिंग करेंगे यह हमने से 2-3 मिनिट तीन-4 मिनिट ही उपर से बेक होने दिया था अब हमने यह जो चाशनी रखे थी इसमें से हमने इतनी पाउन का प्लिए थोड़ी सी बचा दी हमने चाशनी हमने इसमें लगेंगे इतनी ही डालिंगे और यह रोस बॉटर हम इसमें एक से दो तीन ड्रॉप डालेंगे यह से हमने गरम कर दिया था चाशनी को इस पर गरम गरम चाशनी डालेंगे इस तरह से और चारो तरह से डालेंगे फिर इससे के हम इस पिष्टे हमने दो तीन टेबल स्पून पिष्टे लेकर इसे पिष्ट दिया था और एक टेबल स्पून हमने पिष्टे बारिक इस तरह से चॉप कर दिया तो हम सबसे पहले इस तरह से अच्छे से गानिशिंग कर लेंगे हमने इस पे अच्छे से पिष्टे से गानिशिंग कर ली हैं और बीच में इस तरह से हम पिष्टे डाल लेंगे तो लीजिए यह हमारा कुनापा तयार है अब हम काटेंगे एक छूरी की मदस्थे से इस तरह से तो लीजिए यह हमारा कुनापा तयार है जिसे हमने हमने इस तरह से काट लिया है इसे अब हम निकाल के एक प्लेट में खाएंगे इस तरह से लीजिए हमारा कुनापा तयार है इस तरह से हमने से इक पीस में काट लिया है यह हमारा कुनापा तयार है इस तरह से हमारा कुनापा तयार है